Sunny Deol की फिल्म गदर टू ने बॉक्स ऑफिस पर गदर मचा दिया है। जी हां दोस्तों, गदर टू हर दिन बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है, लेकिन पांचवें दिन यानी कि पंद्रह अगस्त के दिन फिल्म ने अट्ठावन करोड़ की भारी भरकम कमाई करके बॉलीवुड और पाकिस्तान के रोंगटे खड़े कर दिए। वहीं अब फिल्म का आठवें दिन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन सामने आ चुका है, जिसने सबको चौंका दिया है। जी हाँ, आठवें दिन भी इस फिल्म ने इतनी भयंकर कमाई की है कि सबके रोंगटे खड़े हो गए। जैसे कि दोस्तों आप लोग जानते हैं कि गदर टू जो कि Sunny Deol की मोस्ट अवेटेड फिल्म थी, वो ग्यारह अगस्त को अक्षय कुमार की फिल्म ओ माई गॉड टू के साथ सिनेमा घरों में रिलीज हो गई। हालांकि रिलीज होने से पहले बॉलीवुड वालों ने सनी पाजी को हल्के में ले लिया। उनको लगा कि आएंगे और चले जाएंगे, हमारी फिल्मों को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, इसलिए अक्षय कुमार ने Sunny Deol के साथ अपनी फिल्म ओ माई गॉड टू को रिलीज करने की गलती कर दी। रिलीज होने के बाद से Sunny Deol की फिल्म गदर टू ने तो गदर ही मचा दिया। फिल्म क्रिटिक्स को लग रहा था कि अक्षय कुमार की फिल्म ओ माई गॉड टू बाजी मार जाएगी, लेकिन Sunny Deol का जादू जो चला ऐसा चला कि उसकी आंधी में दूर दूर तक ओ माई गॉड टू नजर नहीं आई और गदर टू ने जमकर बॉक्स ऑफिस पर सबको धो दिया। और जहां एक तरफ Sunny Deol की भारी भरकम आवाज और पाकिस्तान को हिला देने वाले डायलॉग्स, ऊपर से भयंकर एक्शन ने तो फिल्म में चार चांद लगा दिए। वहीं माना जा रहा था कि फिल्म पंद्रह अगस्त को जमकर कमाई करेगी और कुछ ऐसा ही हुआ। उसके बाद फिल्म क्रिटिक्स को लगा कि पंद्रह अगस्त के बाद फिल्म की रफ्तार धीमी हो जाएगी, लेकिन हैरानी की बात यह है कि फिल्म का क्रेज दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है और जितना क्रेज फिल्म के रिलीज वाले दिन देखने को मिला उससे कई गुना ज्यादा क्रेज फिल्म के रिलीज के छठे और सातवें दिन पर देखने को मिल रहा है। हालांकि अगले तीन दिन तक गदर टू के सारे शोज खचाखच बुक है। वहीं अपने रिलीज के लगातार आठ दिन बाद भी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हाउसफुल चल रही है। साथ ही आपको जान के हैरानी होगी कि फिल्म ने अपने रिलीज के आठवें दिन भी पैंतीस करोड़ की भारी भरकम कमाई की है और ये आंकड़ा इतना खतरनाक है कि कोई नई फिल्म भी अपने पहले दिन रिलीज पर भी इतना कलेक्शन नहीं कर पाती है। ऐसे में फिल्म ने अपने रिलीज के आठ दिनों में बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ बत्तीस करोड़ की भारी भरकम कमाई करके इतिहास बना दिया है। साथ ही Sunny Deol की गदर टू के साथ बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार यानी कि अक्षय कुमार की फिल्म ओ माई गॉड टू बुरी तरीके से पिस गई है। अक्षय कुमार ने Sunny Deol की फिल्म गदर टू के साथ अपनी फिल्म ओ माई गॉड टू को रिलीज करने की बड़ी गलती कर दी और इसका खामियाजा उन्हें बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन में भुगतना पड़ा। जी हाँ दोस्तों, Sunny Deol की गदर टू के सामने ओ माई गॉड टू दूर दूर तक नजर नहीं आई। जो क्रेज अभी तक गदर टू का देखने को मिल रहा है, इससे ऐसा ही लग रहा है कि ओ माई गॉड टू ठंडे बस्ते में चली जाएगी। साथ ही इस फिल्म ने इस साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म पठान को भी कमाई के मामले में पीछे छोड़ दिया है। वहीं इस फिल्म का क्रेज इतना है कि मानो Sunny Deol को देखने के लिए लोग ट्रैक्टर में भर भर के आ रहे हैं। वाकई में बॉलीवुड में कोई ऐसी फिल्म का क्रेज कई सालों बाद देखने को मिला है। अब ऐसे में आपको क्या लगता है, ये फिल्म पाँच सौ करोड़ का बड़ा आंकड़ा पार कर पाएगी? अगर ऐसा होता है तो ये फिल्म इस साल की क्या पूरे बॉलीवुड की सबसे बड़ी फिल्म बन जाएगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।